YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
महिलाओं एवं स्कूल के कॉलेज के छात्राओं की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए और छेड़छाड़ के अभद्र छींटाकशी के मामले की रोकथाम के लिए इस मद्देनजर police ने एंटी ईव टीजिंग स्क्वाड का गठन किया है और police अधीक्षक पंकज नैन के दिशा निर्देशानुसार विशेष स्क्वाड का गठन किया गया है, जिसकी कमान डीएसपी भारती डबास को सौंपी गई है। विशेष स्क्वाड की टीम को महिला विरुद्ध अपराधों की रोकथाम के लिए जिला के अलग स्थानों पर तैनात किया जाएगा। डीएसपी भारती डबास ने बताया कि school, college, university, bus stand और रेलवे स्टेशन व अन्य सार्वजनिक स्थानों पर विशेष टीमें कड़ी नजर रखेंगी। डीएसपी भारती डबास ने बताया कि police की टीमें सादे कपड़ों में अलग-अलग स्थानों पर पर्याप्त संख्या में महिला एवं पुरुष police कर्मियों की तैनाती की जाएगी, जो कि अपराध को रोकने के लिए चौकसी के साथ हर संभव कार्रवाई करेगी। उन्होंने बताया कि किसी भी तरह के महिला विरुद्ध अपराधों की सूचना महिला हेल्पलाइन नंबर 1091 या महिला थाना प्रबंधक झज्जर के मोबाइल नंबर आठ नौ तीन शून्य एक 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 शून्य नौ एक पर दी जा सकती है और सूचना पर तुरंत कार्रवाई की जाएगी। तो यहाँ पर ईव टीजिंग के लिए एक स्क्वाड का गठन किया गया है, जो यहाँ पर आपराधिक तत्वों को, अ, उनके ऊपर नजर रखेगा और जितने भी आपराधिक तत्व हैं उनके ऊपर नकेल कसी जाएगी और यहाँ पर 1091 पर भी शिकायत दर्ज करवाई जा सकती है।
ये बेसिकली हमने झज्जर police की तरफ से एक एंटी ईव टीजिंग स्क्वाड का गठन किया है और इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि ईव टीजिंग को रोकना। इसके लिए हमने अ, कुछ एरिया स्पेसिफाई किए हैं, जैसे कि भीड़ भाड़ वाले इलाके, girls college, school, girls school. और हमारा मुख्य उद्देश्य यही रहेगा कि कोई भी ऐसी जो छेड़खानी है या छींटाकशी वाली बात है उसको हम रोकें।
haryana के गुरुग्राम में महिला पर हो रहे शोषण की वारदातें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। वहीं दिल को दहला देने वाला एक मामला सामने आया है, जहां एक सतारह वर्षीय छात्रा ने मंचलों से परेशान होकर मौत को गले लगा लिया। बताया जा रहा है कि स्कूल जाते समय कुछ मंचले छात्र उसको छेड़ते थे और उसके ऊपर फब्तियां कसते थे, जिसके बाद छात्र ने हिम्मत हारकर अपनी जान दे दी और एक सुसाइड नोट लिख दिया। इस पूरे मामले में police ने छात्रा के परिजनों की शिकायत पर मामला दर्ज कर लिया है। police ने अज्ञात के खिलाफ मामला दर्ज कर आरोपी की तलाश में जुट गई है।